हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स देखिए, हमारे यहाँ पे ना दो तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है। फर्स्ट दिन तो बारिश नहीं हुई थी, पर रात से बारिश स्टार्ट हो गई थी और आज इतना मौसम ख़राब है।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना विंडो से मैं देख रही थी, इतना सुंदर नज़ारा लग रहा था, इतना अच्छा ठंडा ठंडा, मतलब बड़ों के लिए तो बहुत अच्छा मौसम था ये, लेकिन बच्चों के लिए बिल्कुल भी ये मौसम ठीक नहीं था। इतना ज़्यादा ठंड था कि एक स्वेटर दो स्वेटर से तो काम ही नहीं चल रहा था। और घर के बाहर तो ऐसे ना बच्चों का बुरा हाल हो गया था। मैं पता नहीं क्यों इन लोगों को स्कूल भेज दी थी। ये लोग जब आए ना बहुत ज़्यादा इन लोगों को ठंड लग गई थी। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, मैं ना विंडो खोल के रख दी, हवा नहीं चल रही थी, लेकिन ठंड का मौसम था तो ठंड का जो हल्की फुल्की हवा भी आ रही थी तो रूम ठंडा हो जा रहा था। और खिड़की बंद करने से रूम गर्म ही था, क्योंकि अयांश उसी रूम में सोया हुआ था, तो मैंने विंडो बंद कर दिया। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं खाना बनाने जा रही थी, लेकिन इतनी ठंड की वजह से ना मैं चाय बना के पी ली पहले। और उसके बाद यहाँ पर देखिए अभी मैं सोयाबीन की सब्ज़ी बना रही हूँ और आलू की। अभी ना बच्चों का मैं ना एक जब दो दिन से लगातार हमारे यहाँ पे बारिश हो रही है, तो मैंने फर्स्ट दिन जब था उस दिन मैंने बच्चों को स्कूल नहीं भेजी थी। और मैंने सोचा कि अब पता नहीं कितना ना कितना दिन ये बारिश रहेगा, तो आज मैं भेज देती हूँ, नहीं तो फिर छुट्टी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और आज भेजा ना मैंने, तो फिर स्कूल में जब आदित्य आया तो इतना ज़्यादा आसी दोनों का दोनों का नहीं, वहाँ जितने भी बच्चे स्कूल गए थे ना सब लोग पहले उन लोग बोल रहे थे कि पहले तो हम लोगों को ठंड लगा, ठंड लगते लगते उन लोगों का ना पूरा बॉडी ही मतलब फिर कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ने लगा, इतना ज़्यादा ठंड था। घर के अंदर तो फिर भी ठंड नहीं था। और हमारे इधर ना इतना ठंड नहीं लगता है जहाँ तक मुझे पता है। इधर आ, मैं झारखंड में रहती हूँ और हमारे इधर और स्टेट के मुकाबले इतना ठंड नहीं रहता है, रहता है पर जैसे अभी पड़ रहा है दो दिन से उतना ठंड नहीं, क्योंकि पानी को छूने से भी डर लग रहा है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं तो घर में थी, मुझे इतना ज़्यादा महसूस नहीं हुआ। अयांश उठ गया था और मैं आज ना लेट से खाना बना रही हूँ, क्योंकि बच्चों को आते आते लगभग पौने तीन बज जाता है हमेशा। तीन बज के जब आ, मतलब कि दस मिनट बाकी रहता है या फिर पंद्रह मिनट बाकी रहता है तभी ये लोग घर पहुँचते हैं। तो मैं आज ना दो बजे से खाना बनाना स्टार्ट किया है मैंने, ताकि गर्म रहे खाना और गर्मा गर्म, क्योंकि तुरंत ही ठंडा हो जा रहा था इसी वजह से। फिर बाद में कौन झंझट करे गर्म करने के लिए, इसीलिए मैं तुरंत अभी ही बना रही थी और वो लोग को आते आते बन भी जाता है।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं बस मसाले वगैरह पीस के और यहाँ पर बस आलू सोयाबीन की सब्ज़ी बना रही हूँ गर्मा गर्म चावल और दाल बनाऊँगी अभी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने आलू बॉईल कर लिया है। आलू भी इसी में मिक्स करके बनाऊँगी क्योंकि ऐसे सोयाबीन बच्चे लोग खाते नहीं हैं। आलू डालती हूँ ना तो उसका टेस्ट अलग हो जाता है तो फिर ये लोग खाते हैं। और सोयाबीन मेरे पास ज़्यादा हो गया था, आलू की क्वांटिटी मैंने कम डाली थी। यहाँ पर देखिए बस मसाले वगैरह भून गए हैं और अयांश ना मतलब कि वो उठ गया था, बहुत देर तक वो भी सोया आज के दिन और ना कंबल से निकलने का तो मन ही नहीं कर रहा था। मेरे ना कुछ दिन से, बहुत दिनों से व्लॉग नहीं जा रहा है तो फ्रेंड्स उसका रीज़न अभी मैं आगे बताती हूँ। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये बच्चे लोग ना स्कूल से आ गए थे, बहुत ज़्यादा जूतों में कीचड़ लगा हुआ था। मैंने कहा कि थोड़ा इधर ही खोलो ताकि घर के अंदर मत ले जाना, नहीं तो ये लोग आते हैं ना तो अयांश को खिला पकड़ने के चक्कर में घर भी घुस जाते हैं जूता पहन के कभी-कभी। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बारिश लगी हुई है और ना बारिश बहुत तेज़ नहीं हो रही थी, दिन भर हुई है लेकिन बहुत तेज़ बारिश नहीं, धीमी धीमी बारिश। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अयांश यहाँ पे जिद कर रहा था, छाता मुझे खोल दो ऐसे करके बोल रहा था, छाता इसको खुलवाना था, पर छाता ना आ, अभी थोड़ा सा उसका जो पिन वगैरह है वो सिलाई निकल गया है, वो अयांश ने ही खेल खेल के मतलब खोल के हम लोग देते थे, सोचते थे बच्चा खेल लेगा, और उसने खेल खेल में जब हम लोग उस वाले घर पे थे बरसात में, और ये न्यू छाता मैंने लिया था इसी बार। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसीलिए वो आदित्य पापा उधर रख दिए, इसको दिए नहीं। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मेरी सब्जी भी लगभग बनी गई है और बस मैंने हरे धनिया के पत्ते डाल दिए, बस बंद करके रख दूँगी। और बस ये लोग अभी हाथ मुँह धोएंगे, फिर गर्मा गर्म खाना खाएंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अभी शाम का टाइम हो गया है और जो हमने यहाँ पे एक बेसिन लिया था ना, तो इस बेसिन को फिट करने के लिए हम प्लम्बर को बनवा मतलब कि बुलाए थे मेरे हस्बैंड। तो पता है फ्रेंड्स क्या होता है ना कि कुछ चीज़ें ना जिनका जो काम है उन्हीं को सौंप देना चाहिए, हमें खुद नहीं वो उस्तादी दिखाना चाहिए। क्योंकि मैं मैं मानती हूँ कि जैसे कि ये लोग रोज़ यही काम करते हैं, प्लम्बर का जो काम रहता है, और ये आदित्य के पापा भी कर सकते थे, लेकिन ना मैंने कहा कि इन लोगों को ज़्यादा अच्छा पता है और हम लोग से तो उन्नीस बीस हो ही जाएगी, और ये लोग पूरा परफेक्शन के साथ ये लोग लगा देंगे। हाँ कुछ पैसे लगेंगे लगेंगे लेकिन उतना नहीं लगा था सिर्फ एक बेसिन को फिट करने में। ये फिर ये आए एम सील वगैरह बहुत सारी चीज़ें मंगवाएँ दुकान से, तो फिर ले आए। उसके बाद देखिए एम सील वगैरह लगा के यहाँ पे छोड़ दिए हैं और ये सूख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे यहाँ पे लाइट ही कट गई थी, मतलब पाँच मिनट का काम ना लगभग आधा घंटा हो गया था, क्योंकि लाइट आ ही नहीं रही थी। और इन्वर्टर का लाइट जो है ना, इन लोगों का ड्रिल मशीन हैवी रहता है तो वो इन्वर्टर के लाइट से नहीं चलता है, तो इसी वजह से।
फिर लाइट आने का इंतज़ार किए। उसके बाद देखिए यहाँ पे इसको फिक्स करते हैं। और हम लोग ना इसी तरह इसको खड़ा कर दिए थे। अगर कोई बच्चा वगैरह छूता तो वो आराम से गिर के फूट जाता। इसीलिए हम लोग सोचे कि नहीं आज ही बुला लेते हैं। और फिर ये आ भी गए थे, कॉल कर किए तो। और उसके बाद फिर यहाँ पे फिट कर देते हैं। लेकिन हम लोग को लग रहा था कि बहुत इजी है, बस दो रेल कर देना है दो जगह, उसके बाद ये बहुत ईजी है। लेकिन नहीं, इसमें भी बहुत टाइम लग गया था इनको, मतलब छोटे मोटे बहुत सारे काम होते हैं ये सब काम में। और वो तो इन्हीं को ही पता था। बहुत सारे सामान भी हम लोग से मंगवाए। और ये जो नल मैं दिखा रही हूँ ना, ये हमारे पास रखा हुआ था। जब हमने इस घर में प्लम्बर का जितना भी नल फिट वगैरह का काम था ना, तो ये एक्स्ट्रा आया हुआ था। कहाँ पे लगने के लिए आया था ये नहीं पता, पर ये बचा हुआ था। तो बस यहाँ पर देखिए ये वाला जो नल में दिखा रही थी, ये यहाँ नीचे लगना था, जो बेसिन में गोल सा हॉल है ना उससे ऊपर आता। पर ये मैंने यहाँ पर वॉशिंग मशीन के लिए पॉइंट रखा हुआ था, आ, तो इसी वजह से अभी वॉशिंग मशीन तो लगेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे उतना स्पेस नहीं है। जब मैंने रखा तो पूरा ये भरा भरा लग रहा था, पूरा कंजस्टेड, मतलब कि पैर रखने की भी जगह उतनी नहीं बच रही थी, वैसा सीन हो गया था। तो फिर हमने उस वॉशिंग मशीन को हटाकर फिर बेसिन लगाने के लिए सोचा। तो ये अभी आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस बच गया है और बहुत अच्छा लग रहा है, खुला खुला लग रहा है। और यहाँ पे बेसिन लगने से ना मेरा इतना ज़्यादा काम इजी हो गया है, बच्चों को फेस वॉश करने में और हम लोगों को जैसे ब्रश वगैरह करने में मॉर्निंग के टाइम बहुत ज़्यादा सुविधा हो गई है। और यहाँ पर एक मैं शीशा भी लगाऊंगी जो कि मेरे उस वाले घर के बरामदे में लगा हुआ था, वाइट कलर का शीशा, वो यहाँ पे बहुत अच्छा जाएगा। और इस वाले नल में ना ये फ़ायदा है कि अगर मैं कभी बेसिन वगैरह धोऊंगी ना तो ये अपने ये मूवमेंट होता है, इधर उधर जाता है, तो ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी। और यहाँ पे मेरे बहुत सारे काम भी हो जाएंगे। और जैसे कि आ, मेरे हस्बैंड भी यहाँ पे जैसे कि सेविंग वगैरह करते हैं ना, तो यहाँ पे बहुत अच्छा ना अच्छा फ्रेश लगेगा और खुला खुला भी लगेगा। और बहुत मतलब कंघी वगैरह भी कि मैं रख दूँगी तो सही रहेगा, क्योंकि हम लोग कभी भी जाते हैं कहीं तो तुरंत एक कहते मतलब कि थोड़ा चेहरा देखने का मन करता है, तो फिर मुझे डायरेक्ट बेडरूम में जाना पड़ता था या फिर किसी को भी। तो यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा हमें ज़रूरी था, जो कि हम पहले ये दिमाग में हमारे बिल्कुल नहीं था। जब हम लोग रहने लगे यहाँ पे तब हमें सारी चीज़ मतलब जो भी दिक्कतें हो रही है वो समझ में आने लगी। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, धीरे धीरे तो अब सब चीज़ होते ही रहेगा। अभी तो हम लोग यहाँ पे शिफ्ट हुए हैं, हो गया है काफ़ी दिन, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो धीरे धीरे दिक्कत का सामना हमें हो मतलब करना पड़ रहा है, वो धीरे धीरे हम लोग उसका सॉल्यूशन भी निकाल रहे हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैं छत आ गई थी कपड़े सुखाने के लिए, बारिश रुक गई थी और पूरा छत सूखा हुआ था, लेकिन मैंने देखा कि मेरे यहाँ पे ना बारिश यहाँ पे है और जब से मैं इस घर में आई तब से बारिश हुई नहीं है। तो मैं सुबह भी देखने आई थी कि कहाँ हमारा पानी जमा हुआ है, तो फिर मैं सुबह नहीं की क्योंकि सुबह ठंड लग रही थी, बच्चे फिर स्कूल चले गए थे। फिर अभी मैं आई हूँ तो सारा मैंने जहाँ पे पानी जमा हुआ था जहाँ पे, वहाँ पे मैंने झाड़ू से पूरा मैंने निकाल दिया। उस और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो चटाई थी ना ये मेरी फट गई। अभी फटी नहीं थी उतनी, लेकिन अभी हवा आंधी से फट गया। और वो भी मैं बार बार सुखा रही थी, इतनी तेज़ हवा चल रही थी, जैसे कि जब बारिश रुकी ना ठंडी ठंडी हवा बहुत तेज़ चल रही थी। मेरे कपड़े थे तो कपड़े भी मैं इसमें सुखाने के लिए डाल दी हूँ और चटाई भी मेरी तो बहुत अच्छी थी वो, तो फिर ठीक था, चट मतलब छत में बिछाने के लिए बहुत अच्छा था। तो अभी वो फट चुकी है, मैंने सूखने के लिए डाल दिया, अगर ठीक है बैठने उठने के लिए होगा तो। और यहाँ पर देखिए अयांश खेल रहा है और मैं अपने काम भी कर रही हूँ। सारा काम हो गया है नीचे का, बस अभी मैं जाके नहा लूँगी। और उसके बाद देखिए अयांश यहाँ पे धूप हो रही थी आज, जैसे धूप भी हो रही थी और फिर छाँव भी हो रही थी और बहुत तेज़ हवा भी चल रही थी। ऐसा मौसम था, बहुत खुशी मिल रही थी कि मौसम साफ़ हो गया। दो तीन दो तीन दिन हो गए हैं और मौसम अब मतलब धूप के दर्शन हुआ। और लेकिन हमारे जीवन में, हमारे लाइफ स्टाइल में अगर एक दिन भी धूप के दर्शन नहीं होते हैं ना तो पूरा लगता है कि कैसा हो गया। एक दिन तो फिर भी बर्दाश्त हो जाता है, अगर दो तीन दिन लगातार धूप नहीं निकलती है ना, लगता है कि उथल पुथल हो गया है। तो फ्रेंड्स यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। Bye bye.